हेलो दोस्तों मेरे पास है Oppo का F21 series का फ़ोन। आज हम इसमें से कैसे गूगल dialer रिमूव कर सकते हैं, कैसे Oppo का डायलर यूज़ कर सकते हैं, इसके बारे में बताएंगे इस वीडियो में। तो ध्यान से पूरी वीडियो देखिएगा। सबसे पहले आपका जो फ़ोन होना चाहिए उसमें कलर OS 13 होना चाहिए। अगर आपके पास कलर OS 13 है तो आप बहुत ईज़िली रिमूव कर सकते हैं और Oppo का डायलर डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, कलर OS 13 है और डिवाइस नेम Oppo F21 Pro है। तो आगे मैं आपको डायलर भी दिखा देता हूँ। आपको पता है आप गूगल dialer में कॉल रिकॉर्डिंग नहीं कर सकते। अगर कॉल रिकॉर्डिंग करते हैं तो वो भी अनाउंसमेंट कर देता है कि आपकी कॉल रिकॉर्ड हो रही है। तो इसका भी सोल्यूशन मिल जाएगा जैसे ही आप Oppo का डायलर डाउनलोड कर लेते हैं, क्योंकि उसमें कॉल रिकॉर्डिंग बिल्कुल फ्री है और विदाउट किसी इंफॉर्मेशन, किसी अलर्ट के रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो डायलर है ये गूगल का डायलर है। तो ये कैसे रिमूव होगा, इसके लिए आपको Oppo का डायलर डाउनलोड करना पड़ेगा। आपको जाना है प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाके आपने सर्च करना है ओ dialer. ओ dialer आप सर्च करेंगे, यहाँ पे आपको कलर OS का ओ dialer दिख जाएगा। इसे आपने डाउनलोड कर लेना है। तो 23.80 MB का ये ओ dialer है, इसे आपने डाउनलोड करना है और ओपन करना है। ओपन करते ही आपसे परमिशन मांगेगा, आपने इसे ओके करना है और सेट ऐसे डिफ़ॉल्ट कर लेना है। जैसे ही आप इसे सेट ऐसे डिफ़ॉल्ट कर लेंगे तो आप देखेंगे आपको कुछ परमिशन मांगेगा, इसे अलाउ कर दीजिए। इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे आपका Oppo का डायलर आ जाएगा। ऊपर जो भी कॉल्स होंगी आपकी वो भी शो हो जाएंगी। और इसके बाद अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप 3 डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको कॉल रिकॉर्डिंग की ऑप्शन भी मिल जाती है। विदाउट एनी अलर्ट के आप सारी कॉल रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो ये थी आज की वीडियो, फिर मिलेंगे कुछ नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए SUBSCRIBE करें चैनल को। धन्यवाद।